Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले, जो कि आपके एग्जामिनेशन Pune Metro के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। आपको पता है हम लोग आज के सेशन में मिक्स्ड सेट ऑफ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो कि डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर होने वाले हैं। या एज अ रिवीजन के तौर के ऊपर आपको एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे और काफ़ी हम लोग इसमें डेटा भी डिस्कस करेंगे, सो that आपको वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस एक ही क्वेश्चन में आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस का जो एरिया है वो आपका कवर अप हो जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए। आपको पता है आपका examination eighteen of October, that mean इसी महीने में स्केड्यूल है। इसके पहले भी मैंने आपके पता है सफलता की सीरीज़ में तीन सेशन ऑलरेडी ले चुके हैं, ठीक है। उसका अगर आपको लिंक चाहिए होगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देता हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। गाइस आपको पता है Pune Metro का एग्जामिनेशन पैटर्न काफ़ी सिंपल है। इसमें वन फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे वन फिफ्टी मार्क्स के लिए। और एक चीज़ आपको बता दूँ, वन थर्ड निगेटिव है, आप ये बात ध्यान में रखिएगा, आप ये मत कंसिडर करिएगा वन फोर्थ निगेटिव है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हर एक क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करते वक्त ये सोच के चलिएगा कि वन थर्ड निगेटिव को आपको फेस करना पड़ेगा, अगर आपका एक भी गलत हो जाता है तो आपके पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे। इसमें सबसे सिग्निफिकेंट रोल प्ले रोल प्ले करते हैं हमारे मराठी का टॉपिक, जिसमें है फिफ्टीन क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स के लिए। अगर आपका क्वालिफाई हो जाते हैं तभी जाके आपके दोनों पार्ट्स आपके क्वालिफिकेशन के लिए, that means आपको इवेलुएट करने के लिए कंसिडर किए जाएंगे। अगर आप मराठी में फेल हो जाते तो हालांकि आपने इसमें कितने भी कवर कर लिए तो आपके जो क्वेश्चन है, ठीक है, ये जो पार्ट है part two and part three will not be taken into consideration. तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। कंप्लीट टोटल टाइम है आपका वन ट्वेंटी मिनट्स। आणि तुम्हाला एक अजून गोष्ट सांगू इच्छितो की जर तुम्ही आमची मराठी मॅरेथॉनची व्या मराठी व्याकरणाची जर मॅरेथॉन तुम्ही बघितली नसेल तर ती तुम्ही आमच्या COACHIFY चॅनलवरती जाऊन बघू शकता, ठीक आहे. आणि त्याची जर ई बुक हवी असेल तुम्हाला तर ती पण आमच्या ॲप्लिकेशनवर, COACHIFYच्या ऑफ-, ऑफिशियल ॲप्लिकेशनवर अवेलेबल आहे ही. आणि ही खूप महत्त्वाची ठरणार आहे तुमच्या एक्झामिनेशनसाठी, कारण की यामध्ये तुम्हाला माहिती आहे भाषेचे प्रयोग आणि त्यांचे प्रकार, ज्या-, ज्याला आपण म्हणतो की व्हॉइस इन इट्स टाईप, वाक्याचे प्रकार, शब्दाच्या जाती आणि त्यांचे प्रकार, समानार्थी शब्द झालेत, शब्दसमूहाबद्दल एक शब्द, मराठी म्हणी आणि वाक्यप्रचार, विरुद्धार्थी शब-, शब्द आणि अजून काही जे मराठी ग्रामरचे जे टॉपिक्स असतात ते आम्ही एका ई बुकमध्ये तुमच्यासाठी कंपाईल करून तुम्हाला प्रेझेंट केले आहेत. ही कंप्लीट मॅरेथॉन जी आहे टू आवर्सची आहे. जर तुम्ही ही बघितली नसेल तर, तर तुम्ही याला आधी बघा, आणि जर तुम्हाला आवडली असेल तर तुम्हाला रिव्हिजनसाठी जर याची ई बुक हवी असेल तर ती पण तुम्ही ॲप्लिकेशनवर जाऊन परचेस करू शकता, आणि खूपच नॉमिनल अमाऊंटमध्ये आम्ही तुमच्यासाठी प्रोव्हाइड केलेली आहे. टेन रुपीजमध्येही तुम्हाला मराठी व्याक-, व्याकरणाची मॅरेथॉन मिळणार आहे, ठीक है. सो अभी हम लोग हमारे सेशंस की ओर बढ़ते हैं और हमारा जो सेशन रहेगा कंटिन्यू अभी हम लोग हिंदी में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है. आपको पता है फिफ्टी क्वेश्चन जो है इसमें फिफ्टीन इंक्लूडिंग मराठी क्वेश्चंस के साथ में एक टॉप फिफ्टी प्लस नॉन टेक्निकल का सेशन जो है हमने Pune Metro के लिए ऑलरेडी अपलोड करा दिया है, जिसमें आपको लॉजिकल एबिलिटी, जनरल अवेयरनेस और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है और ये मस्ट वॉच है आपके एग्जामिनेशन से पहले, ठीक है। अभी हम लोग हमारे सेशन की ओर कंटिन्यू करते हैं और अभी हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। हम लोग मिक्स्ड सेट ऑफ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी जिन स्टूडेंट्स ने डी एफ सी एल का एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का एग्जामिनेशन देखा होगा तो उसमें काफ़ी सिंपल से क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन क्वेश्चन काफ़ी घुमा फिरा के पूछे गए थे। इसलिए मैं आपको हमेशा बताते रहता हूँ कि concept is the key. Concept अगर आपके क्लियर होंगे कि क्वेश्चंस कैसा भी पूछा जाए तो भी आप इसमें से ईजिली क्लियर ऑन कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है for active region the operation of NPN transistor. और एक बात ये भी है कि इलेक्ट्रॉनिक्स को आप टेकन फॉर ग्रांटेड मत लीजिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्शन में से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं आजकल, ठीक है। Active region operation of NPN transistor में क्या होता है कि एमिटर जो रहता है वो हमारा निगेटिव रहता है with respect to the base, ठीक है। कुछ इस तरीके से एक्टिव रीजन हमारा ऑपरेट करता है, ध्यान में रखना होगा। सैचुरेटेड रीजन में, कट ऑफ रीजन में और एक्टिव रीजन में कौन से कौन से ऑपरेशन रहते हैं ये आपको ध्यान में रखना होगा। सैचुरेटेड स्विच में एज वो ऑन स्विच करके काम करते हैं और कट ऑफ रीजन में वो एज ऑफ स्विच काम करता है। अभी इस साल में डीएफसी साल में जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से कौन से तीन रीजन बायसिंग के, डिफरेंट डिफरेंट बायसिंग के रहते, तो वो उसका करेक्ट आंसर था तीन। इसलिए आपको कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना होगा, हर चीज़ें अच्छी तरीके से पढ़नी होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, which of the following is not an active electronic component. इसमें से कौन सा एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट नहीं है? मैंने आपको बताया था एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट मतलब क्या होता है, ठीक है, जो कि इंजेक्ट करते हैं पावर इनटू सर्किट और वो कैपेबल हो सकते हैं कि इलेक्ट्रिकली हमारे सिग्नल को कंट्रोल कर सके या फिर उसको एम्पलीफाई कर सके, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट को, ठीक है। तो ये आपको डिफरेंस ध्यान में रखना होगा between active and active and passive component में। तो इसमें से कौन सा एक्टिव कंपोनेंट नहीं है, तो capacitor is not an active component, वो हमारे पैसिव कंपोनेंट में इंक्लूड होता है। इस ये टेबल आपको काफ़ी ईजी लग रहा होगा, बट इसमें से भी मैंने आपको बताया था डीएफसी सेल में एक क्वेश्चन देखने को मिला था, ठीक है, वहाँ पे आई गेस कैपेसिटर ही उसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। आपको पता होना चाहिए transistor, diode, LED, photodiode, integrated circuit, optional amplifier, seven segment display and the battery itself is an active component, and resistor, LDR, thermistor, capacitor, inductor, switch, variable resistors and transformer is a passive component. तो आपको ध्यान में रखना होगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। एक क्वेश्चन इसमें से ट्रांसमिशन लाइन में से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डीएफसी सेल में भी पूछा गया था, लेकिन उसका कॉन्सेप्ट कुछ डिफरेंट था, उसका कॉन्टेक्स्ट कुछ डिफरेंट था, ठीक है। क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं, the effect of capacitance in a long transmission line is. जो कैपेसिटेंस का इफेक्ट रहता है हमारे लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में, वो हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड हम लोग कंसिडर करते हैं। ध्यान में रखना होगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अब अपने यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन देख के ही इसको स्किप नहीं करना है, मैं आपको बता दूं ये टेबल आपको मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी में से क्वेश्चन काफ़ी बार बनते हैं। अब आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है कि एक तो मैच द टेबल के फॉर्मेट में क्वेश्चन पूछा जाएगा, या फिर आईबीपीएस का जो सबसे उनका फेवरेट है आजकल जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो है not, which of the following is not वाले क्वेश्चन। तो आपको पता होना होना चाहिए कि तीन जो स्टेटमेंट है उसमें से कौन सा एक जो है आपका इनकरेक्ट है, ठीक है। तो इसमें से आपको मैच द पेयर के फॉर्म में ऐसा पूछा जा सकता है कि शॉर्ट, लॉन्ग और मीडियम ट्रांसमिशन लाइन का लेंथ को आपको मैच करना होगा, ठीक है, या फिर उसका ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना रहता है वो आपको मैच करना होगा, या फिर इफेक्ट ऑफ कैपेसिटेंस आपको कंसिडर करना होगा। That means short transmission line में जिसका length between zero to eighty kilometres रहता है, जिसमें हमारा कैपेसिटेंस कंसिडर नहीं करते हैं, जिसका लेंथ ऑफ ट्रांसमिशन लाइन रहता है एटी टू टू हंड्रेड किलोमीटर, वो हम लोग मीडियम ट्रांसमिशन लाइन में कंसिडर करते हैं, जिसमें सी हमारा लम्प्ड रहता है, और लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में जिसका लेंथ अबाउट टू हंड्रेड किलोमीटर्स रहता है और जिसका ऑपरेटिंग वोल्टेज अबाउट फिफ्टी के वी रहता है, उसमें हम लोग कैपेसिटर को एज ए डिस्ट्रीब्यूटेड करके कंसिडर करते हैं, तो आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और इसी तरीके से आपको जो टेबल ध्यान में रखते हो तो इसके वैरायटी ऑफ कॉम्बिनेशन भी आपको ध्यान में रखने रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number four, a triplex wave winding will have a dash parallel path, ठीक है। ठीक है, दो तरीके के वाइंडिंग्स होते हैं, एक तो वेव हो गया, दूसरा हो गया लैप। लैप में क्या होता है, A is equals to P, मैंने आपको बताया था A is equals to P, number of parallel path is equals to number of poles, ठीक है। वेव वाइंडिंग में क्या होता है, जो सिंप्लेक्स वेव वाइंडिंग में जो पैरेलल पाथ रहते हैं between brushes, it is always two, ठीक है, A is equals to two रहता है, ठीक है। और मल्टीप्लेक्स वेव वाइंडिंग में जो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ रहते हैं वो टू इंटू एम। ये एम क्या है, ये हमारा एक तो सिंप्लेक्स वाइंडिंग है तो इसमें हम लोग वन सब्स्टिट्यूट करेंगे, डुप्लेक्स है तो टू, ट्रिप्लेक्स है तो थ्री, तो three into two will be six, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी सिक्स। बट आपको ध्यान में रखना होगा अगर लैप पूछा गया तो लैप में भी सिंप्लेक्स लैप रहता है, डुप्लेक्स लैप रहता है, ट्रिप्लेक्स लैप रहता है, ठीक है। तो सिंप्लेक्स लैप में हम लोग A is equals to P करेंगे, डुप्लेक्स लैप में क्या रहेगा, A is equals to twice into P and triplex lap में A is equals to three into P करेंगे। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ इसलिए सिग्निफिकेंट है कि अगर आपको यहाँ पे डुप्लेक्स लैप पूछा गया गलती से तो हम लोग P is equals to twice A करने कर लेते काफ़ी कबार, या फिर A is equals to two हम लोग A is equals to P he consider करके सॉल्व करते हैं, और वो ऑप्शन में भी दिया रहता है वो सॉल्व करने के लिए। जैसे कि डीसी मशीन का इक्वेशन रहता है is equals to five P Z N upon sixty A, ठीक है। अगर लैप वाइंडिंग आपको पूछा गया तो A is equals to P होता है तो ऑटोमेटिकली कैंसिल आउट हो जाता है। बट इन केस ऑफ यहाँ पे आपको कोई कॉर्नर में लिखा रहता है कि कंसिडर द डुप्लेक्स वाइंडिंग, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा पी और ए आपको कैंसिल आउट नहीं करना है, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ माइंड ध्यान में रखते हुए, ठीक है, आपको पेपर को सॉल्व करना रहता है। अगर आपने P is equals to A रखे उसको या फिर डायरेक्टली कैंसिल कर दिया तो ई बी का जो बैक ई एम एफ है आपका डायरेक्टली आंसर गलत आ जाएगा, और वो गलत आंसर आपको ऑप्शन में भी देखने को मिलता है, इतना हंड्रेड परसेंट है। तो इस तरीके से आपको छोटी छोटी चीज़ें जो मैं आपको बताता हूँ वो आपको ध्यान में रखनी रहती है, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। अब ये इलेक्ट्रॉनिक्स में से जो क्वेश्चन है ये भी same as a D F C cell में क्वेश्चन पूछा गया था, same that means as a इसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हम लोग सबसे पहले तो डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन हालांकि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी मैं आपको इसके वैरायटी ऑफ कॉम्बिनेशन बता देता हूँ। The ratio of collector current to the emitter current of a transistor is point nine nine, ठीक है। अभी हमारे पास में क्या है, ratio of collector current to the emitter current is zero point nine nine. अब आपको ये ध्यान में रखना होगा इसी रेशियो को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को रेशियो को हम लोग क्या कहते हैं, कॉमन बेस करंट गेन, इसको हम लोग कहते हैं alpha, common base current gain, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। का, काफ़ी कबार मैच द पेयर के फॉर्म में ऐसा भी पूछ सकता है, कॉमन बेस करंट गेन मतलब क्या होता है, कॉमन इमीटर गेन मतलब क्या होता है। अब कॉमन इमीटर गेन हम लोग बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, उसका फॉर्मूला क्या है, I C upon I I B, ठीक है, I C upon I B.
करेक्ट, जिसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, alpha upon one minus alpha, alpha upon one minus alpha, ठीक है। अब हमारे पास में क्या पूछा गया, the ratio of collector current to the base current is what, ठीक है। अब यहाँ पे रेशियो पूछा गया, दैट मीन्स हमें क्या पूछा गया था, बीटा का ही वैल्यू पूछा गया था, जो कि हम लोग उसको मेंशन करते हैं कॉमन इमिटर करंट गेन, ठीक है। तो हम लोग बीटा का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर लेंगे, हम करने के लिए हम लोग सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, zero point nine nine upon one minus zero point nine nine, इसको सॉल्व करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगा बीटा का, that means, uh, common emitter current gain का, तो मिलेगा आपको 99, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट सेशन में हम लोग और भी मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको मेनली पूछा जा सकता है, जिसमें आपको डिफरेंट साइकिल्स दी रहती है और एप्लीकेशन में। ये हालांकि हमने एज अ टेबल करके भी मैंने आपको काफ़ी बार प्रोवाइड किया, बट आपको ये बात एज अ मैंने मैच द पेयर के फॉर्म में आपको मेंशन किया है, जिसमें आपको ध्यान में रखना होगा कि आपको ऐसा क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है। हालांकि आपको अगर आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है तो हम लोग काफ़ी आसानी से इसको करके आते हैं, बट अगर आपको एग्जामिनेशन कंफ्यूज कराना चाहता है, जितना हालांकि आपने पढ़ चुके हैं फिर भी आप उसमें गलत मार्क कर सको, ऐसे क्वेश्चन जब अगर देता है एग्जामिनर तो ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। अब देखिए इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है पूछा गया है आईबीपीएस का पैटर्न, ठीक है, नॉट, ये आपको ध्यान में रखना होगा। क्वेश्चन को तो सबसे पहले तो अच्छी तरीके से पढ़ना होगा। ऑटो साइकिल किस, ऑटो साइकिल का जो एप्लीकेशन है वो है हमारा एसआई इंजन, जिसको हम लोग कहते हैं पेट्रोल इंजन, ठीक है। बाइनरी वेपर साइकिल कौन सी इसमें यूज होती है, तो वो होती है जियोथर्मल पावर प्लांट्स में। नेक्स्ट आता है ब्रेटन साइकिल, ये हमारी कौन सी इसमें एप्लीकेशन है इसका, तो वो है हमारे गैस टर्बाइन में। रैंकाइन साइकिल जो है हम लोग most of the thermal power station जो रहते हैं उसमें हम लोग यूज़ करते हैं। तो आपको ध्यान में रखना होगा, अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि थर्मल पावर प्लांट में कौन सी साइकिल यूज़ करते हैं, या फिर ऐसा क्वेश्चन रह सकता है कि most of the power plants या फिर steam turbine power plants are generally based on the which cycle, तो आपको ऑप्शन दे रहे थे इस तरीके से, आपको ध्यान में रखना होगा रैंकाइन साइकिल वे पे तो करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन बी एंड सी इसमें से करेक्टली मैच नहीं होंगे, ठीक है, आपको ध्यान में रखना होगा। ये करेक्टेड टेबल है, इसको भूल जाओ अभी आप, इतना ही ध्यान में रखो। Otto cycle for SI engine, binary vapour cycle for geothermal, Brayton cycle for gas turbine and Rankine cycle for most of the power plants and steam turbine power plants, ठीक है, तो ध्यान में रखना है, ये इसका करेक्ट आंसर है। Next question is question number seven, the following protection is not used in a power transformer. Power transformer के अंदर हम इसमें से कौन सा प्रोटेक्शन यूज नहीं करते हैं, ध्यान में रखना होगा। Earth fault protection, interturn fault protection, reverse power flow protection या फिर ओवरफ्लक्सिंग प्रोटेक्शन। तो you should consider option C is as a correct answer. Reverse power flow protection is not used in a power transformer, ठीक है। अब आपको different type of fault, fault और उसके प्रोटेक्टिव रिले कौन सी यूज़ करते हैं, ये इसके लिए टेबल मेंशन कर करके इसमें से एक क्वेश्चन काफ़ी बार चांसेस बनते हैं कि एग्जामिनेशन में पूछ रहे हैं। जैसे कि हो गया primary winding phase to phase fault, जिसमें हम लोग differential and over current relay use करते हैं। Primary winding phase to earth, उसमें भी हम लोग डिफरेंशियल या फिर, अ, अर्थ, अ, डिफरेंशियल या फिर ओवर करंट रिले यूज़ करते हैं। Secondary winding phase to phase fault, उसमें हम लोग डिफरेंशियल यूज़ करते हैं। इसी तरीके से so on and so forth. Over heating के लिए हम लोग थर्मल रिले यूज़ करते हैं, ओवर फ्लक्सिंग के लिए ओवर फ्लक्सिंग रिले हो गया। ऑयल टैंक फॉल्ट, जिसमें हम लोग इंटरटर्न फॉल्ट में भी कंसिडर होता है, तो उसके लिए हम लोग बुकोज रिले यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखा है, हालांकि ये आपको ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट है चार्ट।
Next question is question number eight. अब आपको एक क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था कि डीएफसी सेल के एग्जामिनेशन में ये आपका इसका सिग्निफिकेंस, इसका एलईडी जो है, इस एलईडी का सिंबल है, इसमें से आपको पूछा गया था, ठीक है। तो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक्स में से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन क्या है, which of the following diode show shows the negative resistance region. यहाँ पे शोज चाहिए था, shows the negative resistance region. Negative resistance region इसमें से कौन सा डायोड हमें शो करता है, तो वो है हमारा टनल डायोड। टनल डायोड का कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ इस तरीके से रह सकता है। अब आपको क्या क्या पढ़ना होगा, अब इस दिनों में आपका न्यू सब्जेक्ट को तो आपको अच्छी तरीके से पहले तो सबसे पहले तो हाथ में नहीं लेना है, आपने जितना अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके रखा है उसी को आपको रिवाइज करना है अच्छी तरीके से, और नॉन टेक्निकल पोर्शन को भी आपको टारगेट करना होगा अच्छी तरीके से, ठीक है। अब देखिए उस दिन जो क्वेश्चन पूछा गया था कि आपको इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी रहती है, इसी तरीके से आपको ड्रेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या रहती है, ठीक है, और बाकी जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स रहती है, जो different different power, power semiconductor diode से रिलेटेड, आपको उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के नाम भी आपको ध्यान में रखना होगा, और वो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन से दो क्वांटिटी के बीच में होती है वो आपको ध्यान में रखना होगा। इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है गाइस, ठीक है। अब आपको पूछा क्या गया था कि इसमें से कौन सा नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन शो करता है, तो वो होता है हमारा टनल डायोड। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। PN junction diode, Zener diode, Schottky diode and tunnel diode के सिंबल्स तो सबसे पहले आप ध्यान में रखिएगा, उसका करंट डायरेक्शन और स्विचिंग स्पीड प्लस कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट है ये आपको इस टेबल में मैंने मेंशन किया है। इस वीडियो को पॉज करके आप पढ़, पढ़ सकते हो, ठीक है, सो that आप उसको दोबारा रिविजन करने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। Next question is question number nine, the symbol for a two way switches. अब आपको एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन डेफिनेटली सिंबल के ऊपर पूछा जा सकता है, क्योंकि अभी रिसेंटली काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, हर एक एग्जामिनेशन में मेनली जेई के। टू वे स्विच के लिए सिंबल इसमें से कौन सा करेक्ट है, वो है हमारा ऑप्शन सी करेक्ट, ठीक है। ये सिंबल होता है हमारे टू वे स्विच के लिए। अगर आपको जानना होगा कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्विचेस के सिंबल या फिर डिफरेंट कंपोनेंट्स के सिंबल, उसके लिए मैंने एक फ्री ई बुक, फ्री जो पीडीएफ है हमारे टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। हालांकि इसने काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इसको ऑलरेडी देख चुके हैं और डाउनलोड भी कर चुके हैं, ठीक है। ये हमारे लिस्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल सिम्बॉल्स है, इसमें काफ़ी नंबर ऑफ पेजेस मैंने इसमें इंक्लूड करके रखे हैं और इसको एक बार अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा। आपको टेलीग्राम का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी तरीके से हमने इसको इंक्लूड करके आपको मैंशन किया कि जैसे कि एनर्जी मीटर का क्या है, main fuse board without switch. अब देखिए ये जो रो है गाइस, ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको भूल कभी स्किप नहीं करना है, क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस काफ़ी के बार पूछे जाते हैं, क्योंकि देखने को लिए भी काफ़ी सिंपल है। जैसे कि मेन फ्यूज बोर्ड हो गया with, uh, without switches lighting and with, uh, switches lighting, इस तरीके से आपको डिफरेंस ध्यान में रखना रहता है, ठीक है। तो उसका अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए होगा तो हमारे TELEGRAM Channel के ऊपर ऑलरेडी अपलोड है, आप उसको जाके देख सकते हो, ठीक है। Then we have a next question which is question number ten. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस और ये डेफिनेटली एग्जामिनेशन में पूछे जाने की चांसेस है इस बार, ठीक है। मैं काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस बता रहा हूँ। In a JFET the amplification factor mu, transconductance GM and the dynamic drain resistance RD are related as. देखिए इसका करेक्ट आंसर है, पहले तो सबसे मैं बता दूँ, mu is equals to G M, mu is equals to G M into R D, ये करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ध्यान में रखना होगा, जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर में जो ड्रेन करंट रहता है आई डी, ठीक है, वो किसको इसका फंक्शन रहता है, वो रहता है सबसे पहले तो V G S and V D S का। ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। अब इसमें चार वेरियस फैक्टर, तीन वेरियस फैक्टर्स रहते हैं। सबसे पहले तो हो गया डायनेमिक ड्रेन रेजिस्टेंस, जिसको हम लोग मेंशन करते हैं आर डी से। आर डी क्या है, ये हमारा ratio of change in drain to source voltage है, change in V D S drain to source voltage upon to the change in drain current del I D, ठीक है, change in drain current at constant. हम लोग इसमें क्या कांस्टेंट रखते हैं, वी जी एस, इसी को हम लोग मेंशन करते हैं आर डी से, ठीक है। ये एक फॉर्मूला हो गया। अभी हम लोग कलर चेंज करके दूसरा एक फॉर्मूला देख लेते हैं। ट्रांस कंडक्टेंस को हम लोग मेंशन करते हैं जी एम से, यहाँ पे जो जी एम मेंशन करके रखा है, ठीक है। अब ये ट्रांस कंडक्टेंस क्या है, ये है हमारा ratio of change in drain current, change in drain current I D upon change in V G S gate to source voltage. अब यहाँ पे कांस्टेंट क्या रहेगा, drain to source voltage V D S जो है हमारा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं ट्रांस कंडक्टेंस, उसको मेंशन करते हैं जी एम से। अब नेक्स्ट आता है हमारा म्यू और एम्पलीफिकेशन फैक्टर, जिसको हम लोग कहते हैं। म्यू को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं गाइस, ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन। ये क्या होता है, change in V D S del drain to source voltage to the change in V G S at constant I D. इन दोनों का अगर आप मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है, तो ये I D और I D यहाँ पे कैंसिल हो जाता है और V D S upon V G S हमें मिलता है एट कांस्टेंट I D. तो ये क्या हो गया हमारा म्यू, जिसको हम लोग कहते हैं एम्पलीफिकेशन फैक्टर। और ये ध्यान में रखना होगा कि आपको जो जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर का है, जो दैट मीन्स जो ड्रेन करंट है, वो किसका फंक्शन है, वी जी एस और वी डी एस का। ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने ऑलरेडी इसमें डिस्कस कर चुके हैं, बट मैं आपको और डिटेल में जाके आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि इसी में से क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं एग्जामिनेशन में, ठीक है। Then we have a next question which is question number ten. ये सेम क्वेश्चन मैंने आपको डिस्कस किया था, लेकिन इसमें ट्रिक है। देखिए, ideal operation amplifier does not have the following characteristics. आपको ये आईबीपीएस पैटर्न में मैंने आपको मेंशन किया, डज नॉट, ठीक है, आपको ध्यान में रखना होगा। आइडियल ऑपरेशन एम्पलीफायर का इनफाइनाइट ओपन लूप गेन रहता है, इनफाइनाइट इनपुट इंपेडेंस भी रहता है, इनफाइनाइट स्लीव रेट भी रहता है, बट इसमें जीरो आउटपुट इंपेडेंस रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा, आपको ध्यान में रखना होगा। जो इनफाइनाइट है वो आप सबसे पहले तो ध्यान में रख लीजिएगा और बाकी जीरो तो आपको लर्न हो जाएगा। आप ध्यान में रख सकते हैं zero input out input offset voltage और जीरो आउटपुट इंपेडेंस ध्यान में रखिएगा, बाकी इनफाइनाइट है। इस तरीके से आप अच्छी तरीके से ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो Shockley's equation is given by, Shockley's equation को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, I D is equals to I D S S multiplied by one minus V G S upon V P whole square, ठीक है। माइनस ही रहता है यहाँ पे वन माइनस वी जी एस। अब सेम क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, अगर आपने इसको पॉज करके देख खुद से सॉल्व करने की कोशिश की होगी तो आपको देखने को मिल रहा होगा कि किस तरीके से कन्फ्यूजन से आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। आई डी एस एस क्या होता है, ठीक है, आई डी एस एस होता है हमारा drain to source saturation current, V G S होता है gate to source voltage and V P होता है हमारा पिंच ऑफ वोल्टेज, ठीक है।
Then we have a next question which is question number 13. What is the loss in watt for a three wire DC system? Three wire DC system का जो लॉस है तो हम लोग कौन से इसमें रिप्रेजेंट करते हैं, वो हम लोग मेजर करते हैं P square upon two V square. P square upon two V square R इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस टेबल में मैंने आपको मेंशन करके रखा है DC two wire system with one wire earthed, mid point earthed और डीसी थ्री वायर सिस्टम के लिए जो लॉस इन वाट है आपको ये ध्यान में रखना होगा फॉर्मूला, ठीक है। Then we have a next question which is question number 14. The insulation provided on the cable are mainly consist of PVC and XLPE. आपको DFC सेल में अगर आपको ध्यान होगा कि उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया था कि जो हम लोग जो होल्डर्स के लिए जो, अ, मटेरियल यूज़ करते हैं वो कौन सा मटेरियल यूज़ करते हैं, उस मटेरियल से भी आपको क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन भी आपके लिए मेंशन किया रखा है कि जो इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं हम लोग केबल्स के ऊपर वो कौन से, अ, that means it is mainly consist of PVC and XLPE, ठीक है। तो XLPE का फुल फॉर्म क्या है, तो ध्यान में रखना होगा XLPE का फुल फॉर्म होता है cross link polyethylene. Cross link polyethylene इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और PVC type A, B, C, XLP, rubber, EPR E one, E three, and EPR I three, I four and silicone I five के लिए जो मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर है ये आपको ध्यान में रखना होगा। पीवीसी टाइप ए है तो 75 डिग्री सेंटीग्रेड, टाइप बी है तो 85, टाइप सी है तो फिर भी 85, XLP का 90, इस तरीके से आपको टेबल ध्यान में रखना होगा different different type of insulation के लिए, ठीक है। Then we have one next question which is question number 15. Which of the following is not a property of insulation used for a cable? जो हम लोग केबल में इंसुलेशन यूज करते हैं उसका जो प्रॉपर्टी कौन सा नहीं है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो लो डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इसका प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है, इसका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हाई होना चाहिए। ऑप्शन डी जो है इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। हालांकि high resistivity, low thermal coefficient and लो पर, low permittivity is a property of insulation used for the cable, ध्यान में रखना होगा। और केबल से रिलेटेड एक सेशन जो है 10 मिनट का मैंने ऑलरेडी अपलोड करा दिया, इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाएगा आपको इस साल, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अगर आपको उसका लिंक चाहिए होगा तो मुझे आप मांग सकते हैं, फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। Then we have a next question which is question number 16. What is the maximum speed in KMPH for suburban services? अगर आप यहाँ पे Pune Metro का एग्जामिनेशन के लिए जा सकते हैं तो हो सकता है ये एक क्वेश्चन यहाँ पे इसमें मैं इंक्लूड कर सके। सब अर्बन सर्विसेज के लिए जो आपको, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो डिफरेंट डिफरेंट ग्राफ्स रहते हैं अर्बन सर्विसेज के लिए, सब अर्बन सर्विसेज के लिए, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका स्टार्टिंग पीरियड रहता है, रनिंग पीरियड हो गया, कोस्टिंग पीरियड और ब्रेकिंग पीरियड, उसके ऊपर से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है। हम लोग हालांकि इसमें नहीं इंक्लूड किया, बट आपको इसको नोट करके आपको इसको पढ़ के जाना होगा, ठीक है। हालांकि हम लोग नेक्स्ट इसमें इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मैक्सिमम स्पीड क्या रहता है सब अर्बन सर्विसेज के लिए, ठीक है, तो वो रहता है 75 के एम पी एच, यहाँ पे मेंशन करके रखा है, ध्यान में रखना होगा। Urban, suburban and main line services के लिए इसका एक्सेलेरेशन क्या है, रिटार्डेशन क्या है, मैक्सिमम स्पीड कितना है और डिस्टेंस बिटवीन स्टेशन कितना रहता है, ध्यान में रखना होगा। ये मैंने टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट मेंशन करके रखा है, अच्छी तरीके से पढ़ के जाना होगा।
Then we have a next question which is question number 17. Which of the following type of commutation is known as a impulse type of commutation? Impulse commutation कौन सा रहता है? तो वो रहता है हमारा class T type of commutation. That means impulse commutation is also a class D commutation. Class A कौन सा रहता है? Self और load commutation. B is for resonant pulse commutation, C for complementary commutation, D for impulse and E for external pulse commutation रहता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, which is class D is also known as a impulse commutation guys. ध्यान में रखना होगा A is for self और load, B is for resonant, C is for complementary, तो ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। D is for impulse, E is for external. E और डी, ई और सी को ध्यान में मत रखना, सिर्फ ए, बी और सी को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, क्योंकि इसका स्टार्टिंग जो लेटर है वो C for complementary, E for external, but D for impulse, B for resonant and A for self, अच्छी तरीके से ध्यान में रखना होगा। Then we have a next question which is question number 18. What is the value of earth resistance for a small substation? Small substation के लिए अर्थ रेजिस्टेंस कितना रहता है? तो it is about 2 ohms. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। स्मॉल सबस्टेशन के लिए जो मैक्सिमम वैल्यू रहता है रेजिस्टेंस अंडर वर्स्ट कंडीशन के लिए वो रहता है हमारा 2 ओम्स। यहाँ पे टेबल में मेंशन है। बाकी लार्ज पावर स्टेशन के लिए मेजर सबस्टेशन हो गया, factory, lattice steel towers and industrial machine and equipment के लिए कितना मैक्सिमम वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस रहता है तो यहाँ पे मेंशन करके रखा है। Then we have next question which is question number 19। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया था guys, in common collector configuration, common collector configuration में ट्रांजिस्टर के करंट गेन हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं? हम लोग गैमा से रिप्रेजेंट करते हैं। गैमा डीसी उसका रेशियो क्या रहता है, ठीक है, it is a ratio of I emitter current to the base current, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस केस में आपको 1 प्लस बीटा भी हम लोग गैमा को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये हमारे कॉमन कलेक्टर में जो वोल्टेज गेन रहता है ये लेस देन 1 रहता है, ध्यान में रखना होगा। Common emitter and common base में those are the moderate. Alpha DC को अल्फा मैंने बताया था वो रहता है ratio of current, collector current to emitter current. Beta को क्या बताया था, collector current to the beta current, ठीक है, I B, and gamma is for a emitter current to the base current, ध्यान में रखना होगा तीनों भी कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। Then uh, we have a last question of our session, which is very important uh, question. In a vapor compression refrigeration cycle, the dash compression takes place. VCR cycle के अंदर कौन सा कंप्रेशन टेक्स प्लेस होता है? वो होता है आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, ठीक है, isentropic compression of saturated vapour in a compressor, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो आपके घर का जो नॉर्मल रेफ्रिजरेटर है उसके अंदर जो वीसीआर साइकिल रहता है, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन, ठीक है, ये आपको ऐसा क्वेश्चन मेनली पूछा जा सकता है इस साल, ठीक है। तो उस केस में हम लोग जो कंप्रेशन की स्टेप रहती है वो हमारी आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन रहती है सैचुरेटेड वेपर का, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जाना है, इसको भूलना नहीं है, इस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या होता है, सेकंड और थर्ड प्रोसेसर में जो कंडेंसेशन होता है वो हमारे आइसोबारिक हीट रिजेक्शन होता है कंडेंसर के अंदर। देन थर्ड प्रोसेस में आइसेंथैल्पिक एक्सपांशन होता है सैचुरेटेड लिक्विड का।
एंड फोर टू वन में क्या होता है, इवेपोरेटर में कहते हैं आइसोबारिक हीट एक्सट्रैक्शन होता है इन द इवेपोरेटर। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको आज का सेशन कैसा लगा ये मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइएगा। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन का हालांकि आंसर ऑलरेडी गिवन है, इसका क्वेश्चन चेंज करके आपको दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। ओके, ना तो question has been changed. As per the I rules 1956, what is the minimum depth of laying cable from ground surface to top of the cable for a high voltage cable which is which can be a 22 kV और 33 kV? इसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करना है। अगर आपको इसका आई रूल भी ध्यान में रखना होगा तो that will be very appreciated. आपको मैंने जितने भी आपको आज के सेशन में पॉइंट्स बताए, स्पेशली जो मराठी का ई बुक मैंने आपको मेंशन किया है, तो आपको दोनों भी एप्लीकेशंस को सबसे पहले तो डाउनलोड कर लेना है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। फ्री पीडीएफ के लिए भी आपको TELEGRAM Channel के ऊपर वो जो सिम्बॉल्स का आपको सेशन मैंने आपको मेंशन किया था वो भी आपको अच्छी तरीके से ध्यान से जाके देखना होगा। काफ़ी पीडीएफ में हमने नंबर ऑफ हमने उसमें सिम्बॉल्स इंक्लूड करके रखे हैं, ठीक है। आशा करता हूँ गाइस आपको आज का सेशन समझ में आएगा। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करेगा। हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करेगा। दोनों भी आप TELEGRAM Channel ज्वाइन करके रखिएगा क्योंकि हम लोग काफ़ी इंटरेक्टिव डिस्कशन वहाँ पे आपके सामने करते रहते हैं। So guys thanks for watching this session, have a nice day.